जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 अप्रैल 2022 को होने वाले राहु और केतु के राशि परिवर्तन के बारे में। और इन दोनों ही ग्रहों का राशि परिवर्तन ज्योतिष की दृष्टि से बहुत अहम घटना मानी जाती है। ये दोनों ग्रह लगभग 18 महीने के बाद अपनी राशि बदलने जा रहे हैं और ये दोनों ही ग्रह उल्टी चाल से चलते हैं। केवल सूर्य ऐसा ग्रह है जो हमेशा सीधी दिशा में चलता है, यानी सीधी चाल से चलता है। राहु और केतु हमेशा उल्टी चाल चलते हैं। राहु और केतु की कहानी समुद्र मंथन की ओर जाती है। अमृत को जन राक्षस लेकर भाग गए तो भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया और मोहिनी ने राक्षसों को और देवताओं को एक एक लाइन में बैठा दिया और कहा कि सभी को अमृत मिलेगा। वहां केवल देवताओं को अमृत दिया गया, राक्षसों को नहीं दिया गया। तो वहां एक तेज तर्राट, दिमाग वाला, हिम्मत वाला स्वरभानु नाम का राक्षस था, जिसके पास एक ऐसी शक्ति थी कि वह अपना रूप बदल सकता था और वह अपना रूप बदलकर देवताओं के बीच लाइन में जा बैठा और उसे कोई पहचान नहीं पाया। लेकिन जब तक पहचाना, जब तक देर हो गई थी। सूर्य और चंद्रमा ने उस राक्षस को पहचाना, इसलिए सूर्य और चंद्रमा को राहु दोष लगता है, जिसे हम ग्रहण कहते हैं। राहु जो की जो भी चाहत होती है उसे वो पा लेता है और केतु उसका सिर है, क्योंकि केतु बाद में बने जब राहु का सिर कटा। तो जहां केतु होता है वहां चाहत नहीं होती है और जहां राहु होता है वहां चाहत होती है और चाहत भी पूरी होती है। केतु यहां आपको अध्यात्म की ओर, एकांत की ओर, संतों की ओर ले जाने का काम करेगा। राहु इच्छाओं को पैदा करने वाले होंगे। राहु को भ्रम का ग्रह भी कहा जाता है। यह धुंधली दृष्टि, झूठी आशाएं, अंधविश्वास लाता है और राहु के प्रभाव में जातक ख्यालों में खोया होता है, दिन में सपने देखने वाला होता है और जातक को जुआ, नशा, बुरी लत, अवैध गतिविधियों के साथ साथ क्रांति और नवाचार की ओर भी ले जाता है, जो कि इस बात पर निर्भर करता है कि राहु जातक की कुंडली के किस भाव में स्थित है। यदि राहु किसी जातक की कुंडली में शुभ भाव में है तो सकारात्मक फल देता है और अशुभ भाव में है तो नकारात्मक फल प्रदान करता है। राहु को एक विस्तार करने वाली ऊर्जा के तौर पर देखा जाता है और कुंडली के हर उस भाव के प्रभाव में वृद्धि करता है जहां यह मौजूद रहता है। ज्योतिष के अनुसार राहु एक प्रभावशाली ग्रह है जो किसी भी ग्रह के साथ युति करता है या दृष्टि में रह आता है, उसके जैसा ही व्यवहार करने लगता है। इसके साथ ही यह जिस भाव में मौजूद रहता है उस भाव के स्वामी की तरह व्यवहार करता है।
आधुनिक दुनिया में राहु तकनीकी और उन्नत तकनीकी का प्रतिनिधित्व करता है। इसे अलग और लीक से हटकर सोचने की क्षमता का कारक माना जाता है। राहु उदारवाद का प्रतिनिधित्व भी करता है। मीडिया, विमान, तकनीकी स्रोत सभी पर राहु का प्रभाव है। और आधुनिक दुनिया में राहु की पारंपरिक परिभाषा यानी कि एक अशुभ ग्रह से बदलकर नवाचार में तब्दील हो चुकी है। और वैदिक ज्योतिष में राहु को शनि के बाद सबसे धीमी गति से चलने वाला ग्रह माना जाता है। साथ ही राहु के प्रभावों की तुलना भी शनि के प्रभावों से की जाती है। तो इस वर्ष राहु 12 अप्रैल 2022 को सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट पर वृषभ राशि से निकलकर मेष राशि में गोचर करेंगे और केतु वृश्चिक राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। और यहाँ इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं राहु और केतु के गोचर से धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। तो यहाँ धनु राशि के लोगों के लिए राहु आपके पंचम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे, यानी पंचम भाव में गोचर करेंगे और केतु आपके एकादश भाव में गोचर करेंगे। और इन दोनों ग्रहों का गोचर आपके लिए काफी अच्छे बदलाव लाने वाला होगा। तो राहु का गोचर यहां आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। आपका औहदा बढ़ेगा, समाज में आपका कद ऊंचा होगा और राहु राजयोग भी देते हैं। तो इस राशि के लोगों को इस दौरान पैसे की कोई कमी नहीं होगी। इस समय में यदि आप नौकरी के लिए आवेदन करते हैं तो आपको सफलता प्राप्त होगी और जो लोग पहले से ही नौकरी में हैं उन्हें पदोन्नति के योग बनेंगे। किसी न किसी माध्यम से अच्छा धन प्राप्त होगा। ये जो धन होगा इसका प्रयोग आप औरों की भलाई में भी खर्च करेंगे और जो भी कार्य करेंगे वो एक अलग तरह से होंगे, डिफरेंट होंगे। आपकी सोच जो है वो अन्य लोगों से अलग होगी। आपका स्वभाव प्रभावशाली होगा और इस दौरान आप रहस्यमयी होंगे, मतलब आप गोपनीय तरीके से कार्य करेंगे जिससे लोगों को आप पर शक भी होगा। लेकिन जब आपके अच्छे परिणामों को लोगों को पता चलेगा तो लोग आपकी तारीफ करेंगे, आपका सम्मान करेंगे। राहु चालाक हैं, बुद्धिमान हैं और ताकत भी रखते हैं, तो इस कारण आपके अंदर ऊर्जा अधिक होगी, सोचने समझने की शक्ति अच्छी होगी और आप अपनी चालाकी से, बुद्धि से अपने कार्य क्षेत्र में अच्छी प्रगति करेंगे, रुके हुए कार्य पूरे होंगे। तो इस समय आप मजबूत होंगे, आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, इनकम सोर्सेज आपके लिए बढ़ेंगे और कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। घर परिवार का पूरा सहयोग आपको मिलेगा, घर में शांति का माहौल होगा। और इस राशि के जो लोग एकल हैं, अविवाहित हैं, उनके लिए यह समय काफी शुभ साबित होगा। इस राशि के जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं और विवाह के बंधन में बंधना चाहते हैं, उनके लिए भी यह समय शुभ साबित होगा।
इस दौरान आप अपने शौक और रुचियों को अच्छे तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। आप इस अवधि के दौरान अपने शौक और रुचि के काम में कमाई भी शुरू कर सकते हैं। यह समय आपके लिए अच्छा आर्थिक लाभ देने वाला होगा। लेकिन यहाँ आपको कुछ सावधानियाँ भी रखनी होंगी। लेन देन करते समय सावधान रहें, किसी को उधार ना दें, अन्यथा पैसे फंसने की संभावना ज़्यादा रहेगी। शॉर्टकट तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करें, ना करें। शेयर बाजार, सट्टा, स्टॉक मार्केट आदि में निवेश करने से पहले भली भांति सोच लें, अन्यथा नुकसान की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। जो लोग राजनीति में हैं या राजनीति में अपनी किस्मत आजमाने की योजना बना रहे हैं, उनके लिए यह समय अनुकूल साबित होगा। इस दौरान आप उच्च अधिकारी या उच्च पदस्थ लोगों से मुलाकात कर सकते हैं, उनसे अच्छा लाभ अर्जित कर सकते हैं। जो लोग इस दौरान प्रशासनिक नौकरी की ओर नजर गड़ाए हुए हैं, उन्हें इस समय के दौरान अच्छे मौके मिलने की संभावना रहेगी। इस अवधि में आपको अपने दोस्तों के साथ संबंधों में कुछ बड़े संघर्षों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि आपको यह शंका हो सकती है कि वे किसी विशेष अवसर पर आपके प्रति वफादार नहीं थे। साथ ही इस लड़ाई में आपको धन या किसी अपनी किसी कीमती चीज की हानि हो सकती है, तो थोड़ा संभल कर भी रहें। और अदालत में कोई मामला चल रहा है तो वहां आपको सफलता प्राप्त होगी। और इस दौरान यह भी संभव है कि किसी महिला मित्र के माध्यम से, किसी स्त्री के स्त्री के माध्यम से आपको धन लाभ हो। तो आपके सोचे हुए सभी कार्य पूरे होंगे और आपकी पॉजिटिविटी में निखार आएगा। अपने बारे में बारे में ज़्यादा सोच होगी, अपने ऊपर खर्चा भी ज़्यादा होगा, लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे। शादी विवाह से जुड़े मामलों में भी सफलता प्राप्त होगी और शादीशुदा लोगों का जीवन खुशहाल होगा। संतान प्राप्ति के बड़े और अच्छे योग इस दौरान बनेंगे और यह समय आपको अच्छे लाभ का होगा। तो यह वो समय होगा जो धनु राशि के लोगों को अच्छे बदलाव, अच्छे मौके प्रदान करेगा, क्योंकि राहु और केतु दोनों ग्रहों की स्थिति आपके पक्ष में सकारात्मक परिणाम देने का कार्य करेगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।